हरियाणा आम आदमी पार्टी के प्रचार कमेटी के अध्यक्ष अशोक तंवर से खास बातचीत की हमारे सहयोगी ओपी शर्मा ने। इस मौके पर अशोक तंवर ने कहा कि 15 से 24 दिसंबर तक प्रदेश में आम आदमी पार्टी की बदलाव यात्रा चलेगी और क्या कुछ उन्होंने कहा अशोक तंवर से बातचीत के दौरान आपको भी सुनाते हैं।
हरियाणा में जैसे जैसे लोकसभा चुनाव नज़दीक आ रहे हैं, जो राजनीतिक प्रचार है वो तेजी पकड़ता जा रहा है। अब हरियाणा में आम आदमी पार्टी ने भी लोकसभा चुनाव से पहले अपने प्रचार की एक रणनीति तैयार की है। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ नेता अशोक तंवर, उनसे बात करते हैं। सर, आपके द्वारा भी जो है एक रैली, एक यात्रा जो है शुरू की जानी है, किस तरीके का शेड्यूल रहेगा?
आम आदमी पार्टी दिसंबर 15 से लेकर के 24 तक ये 10 दिन की यात्रा होगी। 90 के 90 विधानसभा में होगी, 10 की 10 लोकसभा में जाएंगे और एक वैकल्पिक राजनीति जो बदलाव की राजनीति है, नीचे से लेकर के ऊपर तक बदलाव आए और वो बदलाव जनता लेकर के आ सकती है। आज आज़ादी के बाद से ना अच्छे स्कूल मिले, ना अच्छे अस्पताल मिले, बच्चा पढ़ जाता है, रोज़गार नहीं मिलता, किसान को फसल का उचित मूल्य नहीं दिया जाता, गरीब और ज़्यादा गरीब होता जा रहा है, व्यापार ठप हो गए हैं गलत नीतियों की वजह से। तो ये तमाम मुद्दे लेकर के आज कानून व्यवस्था है नहीं कहीं, नशा बढ़ता जा रहा है। तो जो भी मुद्दे हैं या स्थानीय समस्याएं हैं छोटी बड़ी, उसको आम आदमी पार्टी हाईलाइट करने का काम करेगी। ये यात्रा पैदल भी होगी, साइकिल पे भी होगी, ये छोटे हाथी पे भी होगी, बैलगाड़ी पे भी होगी, ट्रैक्टर पे भी, जैसा साधन होगा, जैसी आवश्यकता होगी उसके अनुरूप होगा और जनता के बीच में ही रह कर के अगले जो 15-20 दिन हैं वो मैं समझता हूँ कि जनता के साथ और सघन हम जनसंवाद करेंगे। अरविंद जी की सोच को, उनके संकल्प को लोगों के बीच में लेकर के जाएंगे और किस तरीके से एकमात्र एक आज आम आदमी पार्टी है जिसको लोग उम्मीद के माध्यम से देखते हैं, तो नई लीडरशिप भी निकल करके आए। ये नए लीडरों को खोजने का भी एक हमारा अभियान होगा ताकि वो आकर के आम आदमी पार्टी के माध्यम से देश में जो बदलाव चाहते हैं, प्रदेश में चाहते हैं, वो सुनिश्चित कर सकें।
सर, अगर वर्तमान पिछले चार पाँच महीने का वक्त देखा जाए तो जिस तरीके से हरियाणा सरकार की तरफ से नई घोषणाएं की जा रही है, मुख्यमंत्री प्रदेश के सभी जिलों का दौरा कर रहे हैं, हर तरह की बैठकें, रैलियां आयोजन किया जा रहा है और सरकार कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंट लग रही है कि तीसरी बार कहीं ना कहीं बीजेपी जो है वो सरकार बनाएगी और विपक्ष को लेकर भी जो है प्रधानमंत्री कहते हैं कि उनके पास कहने को लेकर कुछ नहीं है।
देखिए, कहने के लिए तो पूरा हरियाणा कह रहा है, पूरा देश परेशान है। ये तो आज कांग्रेस में समझता हूँ कि जिस तरीके से लड़ना चाहिए उस तरीके से नहीं लड़ पा रही है और यही मुख्य कारण है कि बीजेपी बार बार आ रही है वहाँ पर। इन चुनाव में भी अगर कांग्रेस सभी जो इंडिया गठबंधन बनाया था उसके घटक दलों के साथ मिलकर के काम करती तो नतीजे कुछ और होते। आज लिख रहे हैं, कोई सोशल मीडिया पे लिख रहा है हम इतने इतने वोट से हार गए, वोटों का प्रतिशत एक प्रतिशत से कम है, वो एक लाख से अगर और वोट ऐड हो जाते तो ये सारे समीकरण अब बताने से काम नहीं चलेगा। उस समय कह देते हैं अखिलेश वखिलेश कौन है, कोई कुछ बोल देता है। उस समय तो पूरा जो भारतीय जनता पार्टी कहती है घमंडिया, तो उस समय तो घमंडिया बन जाते हैं और बाद में जो है मेमने बन जाते हैं। तो ऐसा काम नहीं चलेगा, एक रास्ते पर चलना पड़ेगा, ठीक रास्ते पर चलना पड़ेगा, मिल करके लड़ाई लड़नी पड़ेगी। और अगर ऐसे करेंगे तो मैं समझता हूँ कि 2024 हम भारतीय जनता पार्टी और एनडीए को सत्ता से हटा पाएंगे, जनता की उम्मीदों के हिसाब से काम कर पाएंगे। और नहीं तो मैं समझता हूँ कि चुनौती तो बड़ी है, लेकिन आम आदमी पार्टी पूरी मजबूती से उस चुनौती को आ, आ, सामना करने के लिए तैयार है। और हम सड़कों के ऊपर हैं, पूरे हरियाणा से लेकर के देश में जहाँ भी आम आदमी पार्टी का आ, प्रचार प्रसार है या जहाँ भी हमारा संगठन है उसके माध्यम से हम लड़ाई लड़ रहे हैं।
सर, अगर हम हरियाणा और पंजाब की बात करें तो इन दोनों राज्यों की जो स्टेट कांग्रेस की कार्यकारिणी है, उनका कहना है कि आम आदमी पार्टी के साथ किसी तरह का गठबंधन की जरूरत नहीं है। खुद भूपेंद्र सिंह हुड्डा जो नेता विपक्ष हैं, उन्होंने दो दिन पहले कहा ताकि हम दस की दस सीटें लड़ने और जीतने में सक्षम है। तो आपको लगता है कि अगर पांच राज्यों के नतीजे आए हैं और तीन में जिस तरीके से बीजेपी जीती है, तो क्या कॉमबैक किया जा सकता है? क्या एक बड़ा दिल नहीं दिखाना पड़ेगा? क्योंकि यूपी में देखें तो कांग्रेस की तो वहाँ उससे भी ज़्यादा खस्ता हाल है। तो ऐसे में क्या किस तरह का कोई फॉर्मूला बनाया जाएगा या स्टेट वाइज देखने पर विचार चल रहे हैं समीकरण?
जो लोग ये कहते हैं कि हम अकेले लड़ने में सक्षम है, मैं समझता हूँ कि अगर सक्षम होते तो चौदह देखा, उन्नीस देखा, अभी तेईस भी देख लिया, तो सक्षम नहीं है। अगर कोई शरीर में कई बार कोई कमजोरी होती है तो विटामिन लेने की ज़रूरत पड़ती है, प्रोटीन लेने की ज़रूरत पड़ती है, कोई और एक्सरसाइज करने की ज़रूरत पड़ती है। तो ऐसे ही आज मैं समझता हूँ कि अपनी वीकनेस को समझ करके और जहाँ जहाँ जैसी आवश्यकता है उसके अनुरूप कांग्रेस पार्टी को काम करना चाहिए और गलतफहमी में नहीं रहना चाहिए। लड़ने के लिए हो सकता है सक्षम हो, जीतने के लिए सक्षम नहीं है। जीतने के लिए एक दूसरे के सहयोग की आवश्यकता है और इसीलिए मैं समझता हूँ कि इंडिया गठबंधन बना है। बाकी फैसला ऊपर इंडिया गठबंधन ने लेना है कि तीन चार राज्यों की जो हार हुई है, ऐसी हार 2024 में चाहिए या फिर मिलकर के पहले भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से हटाना है।
सर, अगर पांच राज्यों के नतीजे को देखें तो आम आदमी पार्टी की तरफ से आप पूरे निष्कर्ष को कैसे देखते हैं? और साथ में जो भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता कह रहे हैं कि यही असर जो है हरियाणा में देखने को मिलेगा, बिल्कुल छत्तीसगढ़ के पैटर्न पर तीसरी बार जो है बीजेपी सत्ता में आएगी।
देखिए, अभी तो चुनाव बहुत दूर है और मैं समझता हूँ कि एक हफ्ता एक महीना बहुत होता है, चुनाव में क्या कुछ नया हो जाए किसी को नहीं लगता था, लेकिन हमें तो पता था, हम तो कांग्रेस को अंदर से समझते हैं कि कांग्रेस खुद ख़राब कर लेती है, तो खुद ख़राब कर लिया, तो ऐसे ही अगर ख़राब करना चाहेगी तो आगे यहाँ भी हमारे नज़रिए से हम यही कह सकते हैं कि सबको देख लिया, इस बार आम आदमी पार्टी को मौका दें, केजरीवाल जी को दें, नया नेतृत्व लेकर के आए, प्रदेश में बदलती हुई तस्वीर देखें और उसके लिए अब उपयुक्त समय आ गया है।
तो ये थे हमारे साथ हरियाणा आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ नेता अशोक तंवर, जिन्होंने कई मुद्दों के ऊपर जो अपनी जो विचार रखे। साथ ही उनका कहना था कि इंडिया गठबंधन में कांग्रेस को भी जो है वो थोड़ा सा सोच समझना होगा और अपने सहयोगियों को भी प्राथमिकता देनी होगी। Chandigarh से Har Khabar के लिए ओपी शर्मा।